मझिगांवा मुखिया बिंदा देवी ने पंचायत भवन पर किया झंडोत्तोलन। 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने के साथ ही भारत को पूर्ण गणराज्य किया गया था घोषित। नमस्कार, Kharaundhi News चैनल में आप सभी का स्वागत है। Kharaundhi News चैनल पर आप नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूले। खरौंधी प्रखंड के मझिगांवा पंचायत के मुखिया बिंदा देवी ने पंचायत भवन बड़े ही धूमधाम के साथ झंडोत्तोलन किया। उक्त मौके पर मुखिया बिंदा देवी ने लोगों को गणतंत्र दिवस की बधाई देते हुए कहा कि 26 जनवरी 1950 को ही संविधान लागू किया गया था, इसीलिए हम सभी लोग गणतंत्र दिवस त्यौहार के रूप में मनाते हैं। वहीं रामकृपाल द्विवेदी ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि इसी दिन पूरे देश में संविधान लागू किया गया है। 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने के साथ ही भारत को पूर्ण गणराज्य घोषित किया गया था। यही वजह है कि हर साल इस खास दिन की याद में 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। साल उन्नीस में भारत को मिली आज़ादी के बाद इसे लोकतांत्रिक बनाने के मकसद से देश का संविधान बनाना शुरू किया गया। दो साल ग्यारह महीने और 18 दिन में बनकर तैयार हुए भारत के संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में देश की संविधान सभा ने स्वीकार किया। इसके बाद अगले ही साल 26 जनवरी 1950 को पूरे देश में यह संविधान लागू किया गया था। मौके पर बीडीसी कृष्णाराम, सत्यनारायण प्रसाद यादव, सत्येंद्र प्रसाद यादव, शमसुद्दीन अंसारी, फिरोज अहमद, छोटेलाल प्रजापति, रविवार हुसैन, विश्वामित्र यादव, सतीश राम, महेंद्र मोची, उप मुखिया प्रतीक कुमार द्विवेदी, सीताराम ठाकुर, अफसर अंसारी, रमेश सिंह, पिंटू कुमार, सत्येंद्र प्रसाद यादव, रामानुज यादव सहित कई लोग उपस्थित।